प्रिय विद्यार्थी साथियों, नमस्कार। नई शिक्षा नीति 2020 के अंतर्गत फर्स्ट ईयर के रिजल्ट को समझने की प्रक्रिया के अंतर्गत जारी किए जा रहे वीडियोस की श्रृंखला का यह अगला वीडियो है। इस वीडियो में हम आपको यह बताने जा रहे हैं कि ग्रेड लेटर्स जो होते हैं उसमें प्रत्येक लेटर के साथ कितने ग्रेड पॉइंट्स आपको मिलते हैं। जैसा कि आप जान चुके हैं कि लेटर जो ग्रेड है उसमें O, A plus, A, B plus, B, C, P, F और ए बी इस तरह के लेटर ग्रेड होते हैं। आ, किसी लेटर ग्रेड के लिए कितने आपको ग्रेड पॉइंट्स मिले हैं वह इस वीडियो में बताया जा रहा है। यह करियर एडवाइस चैनल है, इसे आप सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकॉन भी प्रेस कर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आपको लेटर ग्रेड ओ मिली है किसी विषय में तो इसका मतलब है ग्रेड पॉइंट आपको टेन आउट ऑफ टेन मिले हैं, दस में से दस ग्रेड पॉइंट आपको मिले हैं। और जिन जिन विषयों में आप ओ ग्रेड लेटर ला पाते हैं और ग्रेड पॉइंट टेन ले आ पाते हैं तो आपका ओवरऑल जो रिजल्ट है बहुत ही शानदार हो जाता है। ए प्लस होने की स्थिति में ग्रेड पॉइंट नाइन होंगे, नौ होंगे, ए की स्थिति में आठ होंगे, बी प्लस में सात होंगे, बी में छः होंगे, सी में पाँच होंगे, पी में यानी जब केवल आप पास होते हैं तो ग्रेड पॉइंट चार होंगे, एफ में ग्रेड पॉइंट जीरो होंगे और ए बी में भी ग्रेड पॉइंट जीरो होंगे। तो आशा है कि अब आप लेटर ग्रेड और ग्रेड पॉइंट दोनों चीज़ों को समझ पा रहे होंगे। इसी तरह से रिजल्ट को समझने की यह श्रृंखला निरंतर जारी रहेगी। आप एक के बाद एक वीडियोस देखते जाइए और रिजल्ट को लेकर अपने नॉलेज को सुदृढ़ करते जाइए। वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे अपने साथियों के साथ साझा कीजिए, लाइक कीजिए और अपनी प्रतिक्रिया भी व्यक्त कीजिए। मुझे अपनी बात कहने का अवसर देने के लिए करियर एडवाइस चैनल की संचालिका प्रीति गुलवानिया जी जी और उनकी परिश्रमी टीम के प्रति बहुत बहुत आभार। आप सभी को शुभकामनाएं। नमस्कार।